नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राहुल जेफ, रीगल रीगल चैनल में आपका सौगत करता हूँ, अब पत्ती के खलाफ जूटे केसे में ट्राइल की टेंशन खतम है, जूटे 498 ए, DV 125 CRPC में बिना एविडेंस के जूटी पत्ती के केसे नहीं चलेंगे, प्रोसिक्यूशन एविडेंस इतना इंपॉर्डेंट पार्ट है ट्राइल प्रोसेजर का, जिसमें आरोपी को बेयोंड रीजनेबल डाउट के बेनिफिट मिल जाता है, कोर्ट से अगर एविडेंस में केस लैक करता है, तो अब आप सोचेंगे कैसे, दोस्तों अवेरनेस ब इसलिए हम कहते हैं कि आप educated हो जाईए, शिक्षत हो जाईए और खुद को मानसिक रूप से मजबूत बना लो, इन मामलों के लिए ही हम आपकी मदद के लिए कोर्से सलाते हैं, जिन से आपको कानून की बहतर जानकारी हो, और आप confusion नहीं समाधान पा सकते हैं, आप से पहल बहुत कम टाइम और बहुत कम पैसा घर्ज करके, सबसे जरूरी चीज है कि शुरू होते ही ये cases में वो काफी confident हो जाते हैं, इन courses को लेते ही, अगर आप भी इन courses का हैसा होना चाहते हैं, तो सबसे जरूरी ये है कि यहाँ दिये वे WhatsApp नंबर पर message करके details मांग सकते हैं, और ह नहाँ जो ये नंबर दिया है, इसी नंबर पर आप WhatsApp message करके अपना appointment book करा ले और appointment book कराने के बाद फिर मुझसे अपनी समस्या का समाधान call पर प्राप्त कर सकते हैं, अब Supreme Court के historical judgment, जैप्रकाश तिवारी versus state of MP, 2022 के judgment है, को नजीर मानिये, landmark judgment है, की तरह यूज किया जाएगा अब यह, इसमें trial की procedure को easy कर दिया गया है, जिसमें focus किया गया है, इस पहलो पर, कौन-कौन से हैं वो पहलो, prosecution evidence, एक, दूसरा है, scrutiny of statement of close relatives, दो, तीसरा, recovery of weapon, oblique, evidence of weapon, offense, statement under section 313 CRPC, धारा 313 CRPC की आवशक्ता यह है, कि आरोपी को उसके खलाव सबूत दिखाई, देने वाली परिस्तितियों को, सपष्ट किया जाना चाहिए, ताकि आरोपी सपष्टी करंड दे सके, defense evidence, यानि कि appreciation of evidence, ये जो है, जरूरी माना गया है, जूटी पतनी, जो false allegations, और false cases लगा कर case चलाती है, तो Supreme Court इस बात पर बोल रहे हैं, कि साबित तो करो, trial में defense को बोलने तो दो, यानि आपको, पती लोगों को बोलने तो दो, और उन्हें अपने पक्ष्टों रखने दो, बस मनमाना व्यवार किया जा रहा है, अगर परिवार वाले statement दे रहे हैं, तो उनका interest, check करो, and validity भी, कि सच बोल रहा है या नहीं, यानि पतनी की तरफ से, evidence देकर judges की discretionary power जो है, वो पूरी तरह से block होती है, और वो होनी चाहिए, जूटी पतनियों के जूटे cases को हर stage पर challenge कर सकते हैं आप, यानि trial के हर stage पर, trial stage में अब Supreme Court criminal charges face कर रहे हैं, पती को ये landmark judgment strength देगा, और पती case में beyond reasonable doubt के grounds पर बरी हो सकता है, जो इस case में हुआ है, जिसक कि मैं अभी बात करूँ, judgment की, आरोपी को बरी कर दिया गया, दोस्तों, educated होई है, और सशक्त रही है, सबसे जरूरी चीज़ है, false case में पतनी को आप तभी पचार पाएंगे, ये पूरा matter, एक simple सी line में समझा देता हूँ, जरूरी ये है, कि आपके द्वारा, अगर evidences नहीं भी दिये गए है, तो घबरानी की जरूरत नहीं है, पर कोई भी criminal charge में case चलाने के लिए, जरूरी ये है, कि उसमें evidence होना चाहिए, अगर महाँ evidence नहीं है, तो ये magistrate साब की गलती है, ये justice साब की गलती है, वो आपके साथ गलत कर रहे हैं, ये पूरा का पूरा case, उनकी गलत जमेदारियों का, एक example set करता है, इसको land work judgment मानिएगा, आपके matrimonial disputes के अंदर, दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा, like कीजेगा, और share कीजेगा, subscribe कीजेगा, और बता के जाहिए comment section में, कि आप इस वीडियो का, जो ये judgment लेने वाले है, अपने case में किस तरह से फायदा लेन जाते है, thank you